दोस्तों, ऐसी कई जगह होती है हमारे आसपास जिसके बारे में हम जितना जाने लगता है कम ही जाना है। ऐसी एक जगह है Bangalore के पास। Bangalore से लगभग 70 किलोमीटर की दूरी पे एक ऐसी बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह है। इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि वो हमारे महान काव्य Ramayana और Mahabharata से जुड़ी है। इसलिए मैं आज आपको वहां लेके चलूंगा। सिर्फ mythology से ही नहीं, यह जगह हमारे देश के महान संत और Kannada भाषा के महान पोएट श्री नारायणप्पा से भी जुड़ी हुई है, क्योंकि यह जगह उनका आवास स्थान रहा है और यही वह जगह है जहां उन्होंने महान काव्य Amaranarayana Shathaka और Kaalagnana लिखा था। जय माता के दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल mytempletrips पे, जहां हम आपको आज Kaivara लेके चलेंगे, जो Bangalore के निकट कोलार डिस्ट्रिक्ट में स्थित एक छोटा सा शहर है। जैसा मैंने पहले अपने पहले वीडियो में कहा है, Kolar is a gem of a place and has lots to offer. यहाँ पर ऐसे कई प्राचीन मंदिर हैं जो हमारे सांस्कृतिक इतिहास में हमें गौरव महसूस कराते हैं, और आप ऐसे कुछ मंदिरों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो दोस्तों, आज हम आपको Kaivara के बारे में सारी जानकारी देंगे। सो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और हमारे इस चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए जानते हैं Kaivara किस लिए फेमस है, यहाँ कौन सा वो तीर्थ स्थल है जो आपको मजबूर करता है कि आप वहां जाएं। कहते हैं कि Kaivara वो जगह है जिसे हर युग में भगवान के दर्शन करने का सौभाग्य मिला है। यह कहा जाता है कि यहाँ पर अमरा नारायणा मंदिर की स्थापना खुद इंद्र ने सतयुग में की थी। यह भगवान विष्णु का मंदिर है और क्योंकि इंद्र ने यहाँ पर भगवान विष्णु की मूर्ति को स्थापित किया था, इसीलिए इसका नाम अमरा नारायणा मंदिर है। अमरा इंद्र का दूसरा नाम है। सो पहला मंदिर जिसे आप यहाँ देखना चाहेंगे वो है Amara Narayana मंदिर। इंद्र ने इस मंदिर की स्थापना क्यों की, उसके पीछे भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और लंबी स्टोरी है। सो वो हम किसी और वीडियो के लिए रखते हैं। पर आप यह जरूर जान गए होंगे कि मंदिर की स्थापना सतयुग में हुई थी, तो यह मंदिर कितना पुराना और कितना महत्वपूर्ण है। उसके बाद Kaivara का मेंशन त्रेता युग में Ramayana काल में भी मिलता है। कहते हैं कि भगवान राम यहाँ आए थे और अमरा नारायण मंदिर में एक केव है, यानी कि एक गुफा है, जिसे रामरा गुहे कहते हैं, और यह मान्यता है कि भगवान राम वनवास के समय यहाँ इस गुफा में रुके थे। पास की पहाड़ी में Lakshman Teertha है। इस पहाड़ी को Bheem Bakasur Betta भी कहते हैं। इसे Bheem Bakasur Betta क्यों कहते हैं, इसके बारे में थोड़ा आगे जानेंगे। लेकिन कहते हैं कि वनवास काल में जब यहाँ पर भगवान राम लक्ष्मण माँ सीता के साथ थे, तो एक दिन माँ सीता ने लक्ष्मण से पानी लाने को कहा। लक्ष्मण ने अपने धनुष से जमीन में तीर शूट किया, जिससे पानी निकल आया और इस छोटे से पॉन्ड को आज हम Lakshman Teertha कहते हैं। Lakshman Teertha के बगल में ही माँ चामुंडेश्वरी जी का भी मंदिर है और कहते हैं कि असुरों को मारने के बाद माँ चामुंडेश्वरी ने यहाँ पर इस होली पॉन्ड में डुबकी लगाई थी। इस पहाड़ी पे जाने के लिए लगभग 500 स्टेप्स चढ़ना पड़ेगा और ऊपर Lakshman Teertha और माँ चामुंडेश्वरी का मंदिर है।
पर अब Lakshman Teertha में नहाना अलाउड नहीं है, पर अगर आप चाहें, अगर भक्तजन चाहें तो एक दो बाल्टी पानी उसमें से निकाल सकते हैं और कहीं थोड़ा दूर जाकर के उस पानी से हल्का सा स्नान कर सकते हैं। याद रखिए, पहाड़ी के ऊपर का मंदिर दो बजे के आसपास दोपहर में बंद हो जाता है। दूसरा महत्वपूर्ण मंदिर यहाँ पर है, उसे श्री bheemalingeswara temple कहते हैं, जो Bheem Bakasur Betta के फुट हिल पे है और अमर नारायणा मंदिर के पास में ही है, ज्यादा दूर नहीं है। अगर आपको Mahabharata की कहानी याद हो तो आपको यह जरूर पता होगा कि वनवास के समय पांडव कई जगह पे गए और जगह-जगह रुके। ऐसी ही एक जगह में भीम ने बकासुर नाम के दानव का वध किया था। उस जगह को Mahabharata में एक चक्रपुरा कहा गया है और यही एक चक्रपुरा आज के समय में Kaivara है। और यहीं पास में Bheem Bakasur Betta में वो जगह है जहां पर बकासुर का वध भीम ने किया था। बकासुर का वध करने के बाद भीम ने प्रायश्चित करने के लिए यहाँ पर एक शिवलिंग की स्थापना की थी और उसे आज हम भीमलिंगेश्वर मंदिर के नाम से जानते हैं। यह एक छोटा सा पर बेहद खूबसूरत मंदिर है और यहाँ का शिवलिंग कहा जाता है कि Mahabharata के काल से ही स्थापित है। चाहे जो हो, यह मंदिर बहुत सुंदर है और बहुत पुराना है। भीमलिंगेश्वर मंदिर पहुंचने के लिए आपको मेन Kaivara शहर से होकर गुजरना होगा। मेन रोड के लेफ्ट में अमर नारायणा मंदिर है और राइट हैंड साइड पे आपको एक आर्क दिखाई देगा जिसपे पांचों पांडवों की मूर्तियां हैं। आपको आर्क लेना है और करीब 400 मीटर पे आपको यह मंदिर दिखाई दे जाएगा। यह मंदिर इसलिए अमर नारायणा मंदिर के अपोजिट साइड पे है। सो लेफ्ट में अमर नारायणा मंदिर और राइट साइड में आपको यह आर्क दिखाई देगा। आर्क के बाद रास्ता थोड़ा संकरा है पर गाड़ी जा सकती है और वहां जाकर के कोई पार्किंग की बहुत अच्छी सुविधा नहीं है। आपको मंदिर के प्रांगण के बाहर ही कार पार्क करनी पड़ेगी अपनी, पर ज़्यादा भीड़ ना होने की वजह से पार्किंग में कोई खास दिक्कत नहीं होती है। जब हम गए थे वहां पे तो हमें कोई दिक्कत नहीं हुआ था। अमर नारायण मंदिर से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पे Vaikuntha Guhe है। अच्छा, आपको बता दें, गुहे का मतलब होता है केव यानी कि गुफा। सो अमर नारायण मंदिर से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर Vaikuntha Guhe है जो एक cave temple है और यहाँ पर श्री योग नरसिम्हा जी की मूर्ति है जो कि स्वयंभू है। सो ये भी अपने आप में एक अमेजिंग चीज है कि यह मूर्ति अपने आप निकली है। और यहीं पास, पास में श्री Kaivara तथिया जी की समाधि है। श्री Kaivara तथिया जी और कोई नहीं, वही महान संत श्री नारायणप्पा जी हैं। और यहाँ पर उनका आश्रम है और इस आश्रम में आप रुक भी सकते हैं अगर आप रुकना चाहें, यहाँ रुकने की भी व्यवस्था है। और Kaivara से लगभग 9 से 10 किलोमीटर की दूरी पे kailasagiri hills है। और अगर आप यहाँ का सफर कर रहे हैं तो कैलाशगिरी हिल जाए बिना आपका सफर पूरा नहीं होगा। ये हिल्स और यहाँ पर एक जो cave temple है वो अमेजिंग है, इसलिए ये भी देखना बनता है। और आप Kaivara आए हैं तो kailasagiri temple भी जाकर के देखिए। kailasagiri hills या Kailasagiri cave temple Lord Shiva को डेडिकेटेड है। यहाँ पर मैन मेड केव है और जिस तरह से ये केव पहाड़ में कार्व करके बनाया गया है वो अपने आप में अमेजिंग है। और इसके केव के अंदर भगवान शिव जी की जो मंदिर है वो काफी खूबसूरत है। पर यह केव अपने आप में ही आपको अचंभित कर देती है, मतलब अचंभा है ये कि इतना बड़ा केव कैसे बनाया गया। आपको यहाँ फुट हिल्स पे गाड़ी पार्क करने की अच्छी सुविधा है, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। पर आपको करीब आधा किलोमीटर चलना होगा पहाड़ के पास पहुंचने में, जहां पर केव टेम्पल का एंट्रेंस है। जैसा कि आप देख सकते हैं फोटो में, यह एंट्रेंस काफी बड़ा है और ऊपर से नज़ारा एकदम शानदार है। अब जब आप ऊपर जा रहे होंगे या ऊपर से नीचे आ रहे होंगे तो आपको बगल के जंगल में पानी का एक स्ट्रीम दिखाई देगा। आप उस स्ट्रीम का जो स्रोत है वो बगल के पहाड़ पे देख भी सकते हैं। पानी का सोर्स जो है आपको दूसरी पहाड़ पे दिखाई। सो अगर आप चाहें तो आप उस पानी की स्ट्रीम के पास भी जा सकते हैं। अगर बच्चे आपके साथ हैं तो वो उस स्ट्रीम के पास जाके काफ़ी एंजॉय करेंगे। कुछ देर आप वहाँ बैठ सकते हैं, फोटोग्राफी वगैरह कर सकते हैं। ओवरऑल kailasagiri hills और केव टेम्पल आपके लिए एक शानदार एक्सपीरियंस होगा। सो दोस्तों, यह था Kaivara के बारे में। ऐसी कई जगह होती है हमारे आसपास जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं और जब जानते हैं तो लगता है कि बहुत कम जाना है, और Kaivara उसमें से एक जगह है। सो अगला ट्रिप आप Kaivara का जरूर लगा के आएँ और मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये जगह बहुत पसंद आएगी और आपको अपनी तरफ बार-बार आकर्षित करेगी। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर आपको यह इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए जय माता की। आपका दिन मंगलमय हो। Bye bye.